हैं। पांडे जी आपका स्वागत है। अभी तक आपका कुछ तय नहीं हुआ, फाइनल नहीं हुआ।
धन्यवाद।
पांडे जी,
ब्रजेश जी, हमारा तो सब कुछ फाइनल है, पहले से ही फाइनल है और इतिहास इस बात का गवाह है कि हमने हर चीज़ को अपने सिद्धांत,
ये राजेश चौधरी मुझे मैसेज कर रहे हैं कि आपसे पूछें आपका क्या फाइनल हुआ कुछ। ये बार बार मुझसे कह रहे हैं पूछो पूछो।
हमारा तो सब <laughs> हमारा तो सब कुछ फाइनल है ब्रजेश जी। राजेश जी से पूछ लीजिए कि अनुप्रिया पटेल को वो क्या देने वाले हैं, ये सुभाषपा वालों के दिन कब आने वाले हैं, संजय निषाद के बेटे को टिकट देके आ, या काट के परिवारवाद पर कुल्हाड़ी चलाने वाले हैं कि नहीं, या अनुप्रिया पटेल के साथ परिवारवाद का डेफिनेशन वही है या नहीं है, इनसे पूछ लीजिए।
हम्म। अरे एक सवाल कर लिया राजेश चौधरी ने तो आप गुस्सा हो गए।
कांग्रेस पार्टी तो इंडिया के साथ है और इंडिया जो है अस्सी <laughs> नहीं नहीं, मैं गुस्सा नहीं हो गया ब्रजेश जी। मैंने आज विधानसभा की जो स्थिति देखी, भगवान Shri Ram हमारे आराध्य भगवान हैं, हम सबकी आस्था है ब्रजेश जी।
हम्म।
उनको राजनीतिक पुरुष बनाकर भगवान Shri Ram की महिमा को कम करने की कोशिश और साजिश भारतीय जनता पार्टी कर रही है। मुझे लगता है जो भी आस्थावान लोग हैं, भगवान Shri Ram के साथ ऐसा भद्दा मजाक होते हुए देखकर उनको दुख हो रहा होगा।
हम्म।
विधानसभा वो भगवान Shri Ram के पीछे अपनी असफलताओं का छिपाने, असफलताओं को छिपाने का स्थल नहीं है ब्रजेश जी। आप विधानसभा में चर्चा करिए जनता के बारे में जो आपने वादे किए थे। मैं अभी बजट का देख रहा था ब्रजेश जी, छः सिक्स पॉइंट फोर नाइन लाख करोड़ का बजट, टोटल अंतरिम बजट मिला के पिछली बार अभी इन्होंने प्रस्तुत किया, और उसमें से मैं तो आश्चर्यचकित रह गया कि लगभग सवा चार लाख करोड़ रुपए ये खर्च ही नहीं कर पाए।
ये टेंटेटिव है। हाँ, पिछली बार का था जी।
तो बजट कितने का हुआ? ज्यादातर इनके विभाग पचास प्रतिशत से कम ही बजट खर्च कर पाए हैं। मैं आपको जिस भगवान Shri Ram की बात ये कर रहे हैं, संस्कृति विभाग पता नहीं कौन मंत्री है
मैं कहता हूँ जो आप मेरे से क्लेम कर रहे हो ना, अपनी एमएलए से कही, अपने विधायकों से कहिए कि वो लोग सदन में जब बजट पर भाषण हो, तथ्यों और तर्कों के और आंकड़ों के साथ ये प्रस्तुत कर दें सरकार के सामने, और कार्रवाई की मांग करें उन लोगों पर जिन्होंने बजट नहीं खर्च किए हैं।
जी। हम्म हाँ, लेकिन ये भी क्या है, ये लोकतंत्र का नहीं नहीं ब्रजेश जी, ये चौथा स्तंभ है और आपको करोड़ों लोग देखते हैं, UTTAR Pradesh के तमाम लोग देखते हैं। आपके माध्यम से UTTAR Pradesh की जनता तक ये बात जानी चाहिए कि संस्कृति विभाग, जिसमें भगवान Shri Ram और तमाम संस्कृतियां हमारी आती हैं, उसमें केवल बीस दशमलव नौ प्रतिशत बजट जनवरी तक खर्च कर पाए हैं। पिछड़ा कल्याण महज ग्यारह प्रतिशत बजट ये खर्च कर पाए हैं। उद्योग, UTTAR Pradesh के युवा बेरोजगार क्यों हैं? क्योंकि पता नहीं कौन उद्योग मंत्री है जो केवल अट्ठाईस प्रतिशत बजट खर्च कर पाया जो बजट इन्होंने आवंटित किया।
ये डेटा कहाँ से लाए हैं आप?
अल्पसंख्यक कल्याण का केवल बयालीस प्रतिशत, ग्राम्य विकास पचास प्रतिशत, पंचायती राज बावन प्रतिशत।
ये डेटा कहाँ से लिया आपने? पांडे जी, ये डेटा कहाँ का है?
ये डेटा अमर उजाला का है मेरे पास, आज तक का है, टीवी नाइन भारतवर्ष का है, जनवरी और दिसंबर 2023 तक के ये आंकड़े हैं।
ओके,
अगर आप कहें तो मैं आपको अमर उजाला की, अगर ये जूम हो जाए तो मैं अमर उजाला की आपको खबर
जनवरी 2023, तब तो एक फाइनेंशियल ईयर आगे हो गए ना हम। हम लोग इस वक्त हैं फरवरी 2024 में, आप जनवरी का मुझे डेटा दे रहे हो, जनवरी भी पिछले वर्ष।
नहीं नहीं नहीं, अभी का ये फरवरी का है ब्रजेश जी, ये देखिए, ये यस, ये देखिए, ये देखिए मैं दिखा रहा हूं, ये ये अगर आपके दर्शक देख पा रहे हो, ये खबर है आज तक का कि 2023, और मैं ये देखिए मैं अमर उजाला का दिखा रहा हूं कि पिछले पांच साल में बिना खर्च रह गए 4.76 लाख करोड़।
आप बता दो, आपकी बात का यकीन है, आप पर विश्वास करते हैं, आप बताओ, बोलो
आप समझिए कि ये सरकार कर क्या रही है, अमर उजाला की खबर है।
जी।
तो मैं ब्रजेश जी आपको ये कह रहा हूं कि ये जो सदन है वो इस बात पर चर्चा का स्थल है कि आप जो है भारी भरकम बजट UTTAR PRADEsh की जनता को दिखाते हो कि हमने 6.49 लाख करोड़ का बजट दे दिया और खर्चा आपका 50 प्रतिशत के नीचे है, यानी कि मुश्किल से जी
और खर्च नहीं करते हो, हम्म, और खर्च नहीं करते हैं ये।
मुश्किल से सवा तीन साढ़े तीन लाख सवा तीन साढ़े तीन लाख करोड़ का आपका बजट है। इसलिए आपको राम नामी दुपट्टा ओढ़कर विधानसभा में आने की मजबूरी है आपकी। आपको भगवान Shri Ram के नाम के पीछे छिपना आपकी मजबूरी है।
साढ़े तीन मिनट में आप छह बार भगवान राम का नाम ले लिए हैं।
आप राम नाम इसलिए नहीं जप रहे हो कि आप आस्थावान लोग हो।
यही तो भारतीय जनता पार्टी की सफलता है कि आपको घेर के उस पर ले आते हैं।
आ, आप आप
छह बार बोल चुके हैं आप।
<laughs> देखिए, 2014 के पहले भी भगवान Shri Ram जी थे, 2011-12 में भी भगवान Shri Ram मंदिर पर माननीय कोर्ट का आदेश आया था जिसमें रामलला विराजमान को वही जगह दी गई थी जो अब दी गई है। माननीय सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद Ram मंदिर का निर्माण हुआ।
अरुण राजभर ये जानना चाहते हैं पांडे जी कि क्या आपका सीटें फाइनल हो गई, आपकी अंतिम हो गई, अपना देख लीजिए।
और जी जी
अरुण ऐसा जानना चाहते हैं।
नहीं नहीं, ये बड़ी अच्छी बात है अगर अरुण जी जानना चाह रहे हैं। असल में UTTAR PRADEsh की जनता तो ये जानना चाह रही है आपके साथ इतना बड़ा खेला क्यों हो रहा है। पहले जब आप सपा के साथ थे तो भाजपा के लिए कहते थे खेला होबे खदेड़ा होबे, आपके साथ खेला खदेड़ा दोनों हो रहा है। अरुण जी आप इस पर बताइए, आपको सीट मिलेगी कि नहीं मिलेगी?
ठीक है, अरुण को कनेक्ट कर लेते हैं। एक सेकंड रुक जाओ पांडे जी, पांडे जी thank you, रुक जाओ पांडे जी, रुक जाओ।
आपके बड़े भाई साहब लोकसभा लड़ेंगे कि नहीं लड़ेंगे? आपको मंत्री पद मिलेगा कि नहीं मिलेगा? जी।
हाँ, आप जवाब ले लो, आप जवाब ले लो।